Hello everyone, welcome to EduTap. I hope आप लोगों के JAIIB exam की प्रिपरेशंस बहुत अच्छी चल रही होगी। तो हमेशा की तरह मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ आपके लिए 50 डेज एंड 50 मार्क्स का सीरीज, जिसमें हम प्रीवियस ईयर में जिस कॉन्सेप्ट से रिपीटेड क्वेश्चन आए हैं उसको यहाँ पर देखते हैं। साथ के साथ हम क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करते हैं कि किस तरीके के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए थे। तो ये मेरा सीरीज rbwm component से रिलेटेड है, जो हर दिन दोपहर के 12 बजे आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो जिन लोगों ने भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाएं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ, अगर किन्हीं को भी पेड कोर्स लेना है तो लिंक हमारे पेड कोर्स का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जाएं और हमारे पेड कोर्स को अवेल करें। वहां पर आपको ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड किए जाएंगे, रिकॉर्डेड वीडियोस प्रोवाइड किए जाएंगे, कॉन्सेप्ट नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और इतना ही नहीं, आपको यहाँ पर full length mock test provide किया जाएगा और क्विज जो है आपको चैप्टर वाइज भी यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है फुल पैकेज का आपके लिए ये पेड कोर्स आया है। तो जिन लोगों को भी लगता है कि ये काफ़ी ज़्यादा उनके लिए फ्रूटफुल होने वाला है, जल्दी से जाएं, लिंक हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है पेड कोर्स का, जाएं और हमारे पेड कोर्स को अवेल करें। तो चलिए आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जो है हमारा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रिटेल एसेट प्रोडक्ट्स में आज हम एजुकेशन लोन के बारे में देखेंगे। मैंने आपको होम लोन के बारे में तो सारी चीजें बता दी थी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या मोरेटोरियम पीरियड है, सारी चीजें। आज हम यहाँ पर एजुकेशन लोन को देखने वाले हैं। तो जिन लोगों ने भी अभी तक होम लोन वाला वीडियो नहीं देखा है, सबसे पहले आप जाएं होम लोन वाला वीडियो देखें। यहाँ पर हम एजुकेशन लोन को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, हम एजुकेशन लोन क्यों लेते हैं, हायर स्टडीज करने के लिए। तो हम यहाँ पर बैंक से एजुकेशन लोन लेते हैं। अगर हमारी फाइनेंशियल कंडीशंस इतनी अच्छी नहीं होती है कि हम एजुके-, अ, अपने हायर स्टडीज के लिए हमारे पेरेंट्स आप, हमें पैसे प्रोवाइड कर सके, तो यहाँ पर हम एजुकेशन लोन लेते हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल होते हो उसके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएशन करने जा रहे हो, या आप देखेंगे कि कोई भी यूजीसी और गवर्नमेंट और एआईसीटीसी किसी भी यूनिफ-, यूनिवर्सिटी जो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी है उनका अगर आप यहाँ पर स्टडी अवेल करने जा रहे हैं तो आप लोन ले सकते हैं। कोर्सेज जो आईआईएम, आईआईटीज, आईआईएससी इन सब के द्वारा जो भी कोर्सेज कंडक्ट होते हैं, या आप अब्रॉड स्टडी करने जा रहे हो यानी लंदन, यूएसए कहीं भी आप यहाँ पर स्टडी करने जा रहे हो, टेक्निकल पढ़ाई करने जा रहे हो, प्रोफेशनल पढ़ने जा रहे हो, तो आपको यहाँ पर एजुकेशन लोन्स प्रोवाइड किए जाते हैं। क्या पर्पस होता है मैंने पहले ही बता दिया, जब भी आप हायर एजुकेशन लेने जाते हो तो आप क्या करते हो, एजुकेशन लोन को प्रो-, लेते हो फ्रॉम the bank. अब इनका क्वांटम ऑफ फाइनेंस क्या है, मतलब कितना यहाँ पर आप मैक्सिमम आपको दिया जाता है, फाइनेंस किया जाता है लोन। तो अगर आप इंडिया में स्टडी कर रहे हो तो आपका मैक्सिमम जो है अप टू 10 लाख आपको प्रोवाइड किया जाता है एज अ लोन। अगर यही आप अब्रॉड में चले जाते हो, लंदन, यूएसए कहीं भी पढ़ाई करने के लिए, तो आपको 20 लाख यहाँ पर मैक्सिमम जो है प्रोवाइड किया जाता है, फाइनेंस किया जाता है। अगर हायर की बात करूं तो यहाँ पर देखेंगे केस बाय केस बेसिस पे आपका जो है लोन्स वगैरह यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। मार्जिन की बात करते हैं। अब मार्जिन आपको पता है मार्जिन क्या होता है, मैंने पहले भी आपको बताया है। मतलब कुछ अमाउंट जो होता है आपके लोन का आप प्रोवाइड करते हो, बाकी का जो अमाउंट होता है यहाँ पर बैंक आपको फाइनेंस करती है, राइट। तो यहाँ पर मार्जिन की बात करें तो चार लाख तक तो आपके कोई भी मार्जिन नहीं, यानी आपको कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। लेकिन अबव फोर लाख होता है तो five percent in case of India में अगर आप स्टडी कर रहे हो तो फाइव परसेंट आप प्रोवाइड करोगे, बाकी का जो नाइन्टी फाइव परसेंट है बैंक इस पे आपको लोन फाइनेंस कर देगी, और fifteen percent in case of abroad. अब यहाँ पे आप देखेंगे एक और बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ पर दिए हुए कि अगर आपको स्कॉलरशिप आती है या क्रेडिट गारंटी कवरेज, तो दोनों को समझिए। यहाँ पर ना जब भी आप एजुकेशन लोन्स वगैरह लेते हैं तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पर क्या कहती है कि अगर आप इस लोन को फुलफिल नहीं कर पाओगे तो गवर्नमेंट आपके बिहाफ पे इस लोन को फुलफिल करेगी। और ये इसलिए ताकि यहाँ पर आप देखेंगे बैंक को एक ट्रस्ट हो जाए, बैंक सुनिश्चित हो जाए कि ठीक है अगर पर्टिकुलर जो भी हमारे पर्सन है या कस्टमर जिन्होंने एजुकेशन लोन लिया है अगर वो फुलफिल नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर क्रेडिट गारंटी कवरेज है, यानी कि गवर्नमेंट ने इनकी गारंटी ले ली है, ठीक है। इसके अलावा बात करूं स्कॉलरशिप की, तो मान लीजिए आपको दस लाख एजुकेशन लोन चाहिए था जिसमें से आपको स्कॉलरशिप मिल गई दो लाख की, तो आपके पास जो है आठ लाख की कमी है, तो अब आप इस आठ लाख का भी एजुकेशन लोन ले सकते हो बैंक में जाके, और बाकी दो लाख आप अपने स्कॉलरशिप से भर सकते हो, ठीक है। तो ये होता है आपका स्कॉलरशिप कवरेज। नाउ अब हम यहाँ पर बात करेंगे expenses, eligible expenses for the loan. तो जो भी आप ट्यूशन फीस वगैरह होते हैं, लॉजिंग वगैरह यानी लिविंग एक्सपेंसेस हो गए, लाइब्रेरी, एग्जामिनेशन, ट्रैवल एक्सपेंसेस हो गए, इंश्योरेंस हो गया, ठीक है, बुक्स वगैरह आप यूनिफॉर्म खरीदते हो, तो इन सारी चीज़ों के लिए आप जो है ये एक्सपेंसेस जो भी आप एजुकेशन लोन लेते हो आप इजिली इन सारे पे खर्चे कर सकते हो। उसका सिक्योरिटी की बात की जाए तो क्या क्या सिक्योरिटी भाई रखनी पड़ेगी यहाँ पे, तो अगर चार लाख तक है तो पहली बात यहाँ पर कोई सिक्योरिटी आपको देने की जरूरत नहीं है, लेकिन पेरेंट्स जो है यहाँ पर को साइन करेंगे आपके साथ लोन पे, राइट। अब सिमिलरली अगर चार से सेवन पॉइंट फाइव लाख के बीच में है तो यहाँ पर आपको कोलेट्रल सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, यानी कि आपको सिक्योरिटी में अपना एसेट, कोई प्रॉपर्टी जो है यहाँ पर एज अ सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। इसके अलावा आपके पेरेंट्स का साइन होगा और साथ के साथ थर्ड पार्टी गारंटी, यानी कि मान लीजिए आपके कोई फैमिली मेंबर्स या कोई रिलेटिव यहाँ पर जो होंगे as a third party guarantor भी यहाँ पर उनके भी साइन लिए जाएंगे। अब अब की बात की जाए सेवन पॉइंट फाइव लाख से तो क्या होगा, पेरेंट्स तो आपके को साइन करेंगे ही, कोलेट्रल आपको देना ही पड़ेगा, साथ के साथ assignment of the future income of the student, यानी कि यहाँ पर बैंक ये चीज आपसे सुनिश्चित करती है कि फ्यूचर में अगर आप कोई भी इनकम करते हो तो आपका जो है सबसे प्रायोरिटी क्या होना चाहिए कि आप उस इनकम से एजुकेशन लोन को फुलफिल करोगे। इसे हम बोलते हैं assignment of income of the future income of the students. Disbursement की बात करें तो यहाँ पे जो डिसबर्समेंट होता है ना, स्टेजेस बाय स्टेजेस होता है या एज पर योर डिमांड और रिक्वायरमेंट यहाँ पर आपकी डिसबर्समेंट होती है। प्रीपेमेंट इश्यूज की बात करें तो कोई भी यहाँ पर पेनल्टी नहीं लगती है प्रीपेमेंट के लिए। इंश्योरेंस कवरेज आपको मैंडेटरी यहाँ पर स्टूडेंट्स को प्रोवाइड किया जाता है। प्रोसेसिंग फीस की बात की जाए तो कोई भी यहाँ पर अपफ्रंट या प्रोसेसिंग चार्जेस आपको नहीं लगते हैं in case of education loan. अब हम यहाँ पर बात करेंगे सेंट्रल सेक्टर इंटरेस्ट सब्सिडी के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे गवर्नमेंट यहाँ पर क्या करती है, फुल इंटरेस्ट सब्सिडी प्रोवाइड करती है जब आप एजुकेशन लोन लेते हो ड्यूरिंग योर मोरेटोरियम पीरियड। और ये मोरेटोरियम पीरियड कौन सा पीरियड होता है, जब तक आप एजुकेशन अवेल कर रहे हो, यानी कि अगर आप कोई टेक्निकल एजुकेशन ले रहे हो तो चार साल की आपकी टेक्निकल डिग्री होती है, तो उस मोरेटोरियम पीरियड में प्लस वन ईयर, यानी कि जब तक आप जॉब वॉब ढूंढते हो तो प्लस वन ईयर का यहाँ पर और आपको एक मोरेटोरियम पीरियड दिया जाता है उस टाइम तक, यानी पांच साल तक टोटल गवर्नमेंट क्या करेगी, आपका यहाँ पर लोन का इंटरेस्ट सारी चीजें भरेगी। तो यानी कि फुल इंटरेस्ट सब्सिडी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। और ये कौन से मॉडल के तहत बताया गया है, तो मॉडल एजुकेशन लोन स्कीम के तहत इसको जो है बताया गया है, राइट। अब यहाँ पर देखेंगे इस तरीके का मॉडल क्यों आया है, तो जो भी हमारे economically weaker section of the society हैं, जिनकी फैमिली की ही इनकम 4.5 लाख है, यानी कि जो काफी कम कमा रहे हैं, उनको यहाँ पर अगर हायर स्टडीज करनी है, यानी कि टेक्निकल या प्रोफेशनल स्टडी करनी है, तो उनको यहाँ पर इस तरीके का जो है फैसिलिटीज प्रोवाइड किया गया है ताकि उनके बच्चे भी अच्छा यहाँ पर एजुकेशन ले सके और फ्यूचर में कुछ अच्छा बन सके। तो यानी कि आप यहाँ पर देखेंगे एजुकेशन के लिए हर किसी को यहाँ पर गवर्नमेंट जो है अच्छा खासा यहाँ पर सब्सिडी प्रोवाइड करती है इन केस ऑफ EWS। तो याद रखेंगे एजुकेशन को काफी ज्यादा बढ़ावा दिया जाता है कि हर सेक्टर हर कैटेगरी के लोगों के बच्चों को यहाँ पर एजुकेशन मिलना चाहिए और उसके लिए काफी अच्छी स्कीम्स भी गवर्नमेंट निकाल रही है। तो आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होगी। इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, तो चलिए क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए आपके jaiib मई में पेपर आया है, तो उसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था what is the typical loan range for education loan without mortgage. तो आपको यहाँ पर अप्रोप्रिएट जो है आंसर सेलेक्ट करना था, twenty lakhs to thirty lakhs, ten lakhs to fifteen lakhs, five lakhs to ten lakhs and two lakhs to five lakhs. तो क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर?
तो ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, यानी कि loans without mortgage without any collateral 5 to 10 lakhs. Now अब जो है दूसरा क्वेश्चन है, a consumer is interested in borrowing money and wants to know what kind of loans the bank offer. तो what form of loan is commonly utilized to pay for higher education? बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर भी बड़ा ही सिंपल है, education loan. Now the next question is, आप देखेंगे अक्टूबर में आया हुआ है, what is the margin requirement for an education loan under the model education loan scheme for studies costing more than 4 lakh and up to 7.5 lakh in India? तो क्या है यहाँ पे मार्जिन, आपको मैंने आपको बताया है ये चीज, तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा 5%। ठीक है। Now the next question is, आपको जो भी मार्जिन रिलेटेड मैंने आपको जो भी डेटा दिखाया है ना, आपको उसको याद कर लेना है। एग्जाम में आपको मार्जिन से क्वेश्चंस पूछ देते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्जिन रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, what is one of the feature of the model education loan scheme as formulated by IBA? तो यहाँ पर आपसे मॉडल एजुकेशन लोन स्कीम के बारे में पूछा गया है, यानी कि सीएसआईएस वाला जो मैंने आपको बताया था उसी के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, एग्जाम में भी आया हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है आपके पास collateral free loans up to 20 lakhs for study abroad, a repayment period of 5 years, a mandatory margin for loans up to 7.5 lakhs, a 1 year moratorium for repayment after the completion of the study. तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? आपका ऑप्शन डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो ये क्वेश्चन जो है आपके लिए स्पेशली होमवर्क है, तो आपको इस सवाल का जवाब कहाँ देना है, कमेंट सेक्शंस में देना है। आप देख सकते हैं एजुकेशन लोन से रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चंस आए हैं एग्जाम में। मैंने जितना भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, फिगर्स थे, सारे मैंने इस पीपीटी में डाले हैं और आपको चीजें समझाई हैं, उससे रिलेटेड आपके सामने क्वेश्चंस हैं, तो आप क्वेश्चन देख सकते हैं। मेरा क्वेश्चन है, what is the income limit for eligibility under the central sector interest subsidy scheme? तो आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शन है, 2.5 lakh per year, 4.5 lakh per year, 6.5 lakh per year and 8.5 lakh per year. तो इस सवाल का जवाब आपको कमेंट सेक्शंस में देना है। आई होप आप लोगों ने मेरे वीडियोस को अच्छे से देखा होगा, तो इस सवाल का जवाब ईजिली दे पाओगे। एंड आई होप आप लोग काफी ज्यादा इंजॉय भी कर रहे होगे इस सीरीज को। तो जो लोग भी यहाँ पर पेड कोर्स वगैरह के बारे में जानना चाहते हैं वो हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर प्रोवाइड किया हुआ है आपको। आप हमें मेल भी कर सकते हो hello at the rate edutap dot co dot in पे। इसी तरीके से आप लोग एग्जाम की प्रिपरेशंस करते रहे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।